जह हैं दोस्तों कैसे होगा आप लोगा यह उपच्छे ही होगे दोस्तों आज हम इस वीडियों बात करने वाले हैं जो computer operator 2024 वाली vacancy है उसके exam date के वारे में कि आप लोगा exam कब तक होगा और इसके साथ ही हमारे एक साथी हैं तोसार उन्होंने RTA डाली है RTA होता है Right to Information Act 2005 जिसक सवाल पूछ सकते हैं किसी भी exam में कितने form भरे गए हैं कब तक उसका final result आएगा कब तक exam होगा इस सर्लेटिड हम कुछ भी जवाब किसी भी सरकारी संस्था से पूछ सकते हैं यह हमारा अधिकार है कोई भी आम आदमी Right to Information Act के दहर सवाल जवाब कर सकता है ठीक है तो तुस साथ ही आपको यह भी बताऊंगा कि exam क्यों delay हो रहा है और क्या working process इस समय चल रहा है वरती बूर्ड में और कब तक exam होने की उमीद है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग है तो प्लीज लाइक कर देना और चैनल को भी सिस्क्राइब कर देना इसी तरह के आगे भी वीडियो देखने के लिए तो चलिए विरादरी करे वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम RTI ही पढ़ लेते हैं जो RTI तुसार मही ने डाली थी उसका क्या रैपलाई भरती वोड ने दिया मतलब यह भरती वोड ने जवाब दिया है तुसार दुआर के लिए ठीक है किरपया अपने प्रात्न पत्र दिनांग तेरा नो दोहजार चौविस का अब लोकन करें जिसके द्वारा उत्रपदेश को विसमें कंपिटर ऑपरेटर ग्रेडे पदों की सीधी भरती 2023 में भरे सब्सक्राइब ने सुचना के अधिकार के अंतर करत सूचना मागी गई ती मतलब तोसार वाही है नहीं अब्दनों की संख्या पोची कि तिन आरवीदन अब वरे गए और प्रेक्षा की तीचिस नहीं सूचना कोची ती कि परिक्षा कब तक होगी तो इसका जो जवाब द से चेन की कार्यावाई पिर्चिल्थ हैं भरती से संबंदित अधिक जानकारी है तू भर्ती बोड की वेबसाइड पत्र संख्या पियार पीवी उन्हें इसका जवाब दिया है इन्होंने आठ दस दोहजार चौविस को जन सूचन अधिकारी उप्तर प्रुदेश पुलिस भरती एमम पुरुनती बोर्ड लकनो तो दोस्तों जो तुसार भाई ने सुचना मांगी थी कितने फॉर्म फिलुए हैं और कब तक इसका एक्जाम हुआ लेकिन भरती बोर्ड ने कोई भी सुचना मतलब उपिन ली नहीं बताई उन्होंने सीधा कहा दिया कि यूपी पी यार्वी की जो ओफिशल वेबसाइट हैं उसका आप लोकन करती रहें भरती बिल्क्रिया प्रचलित हैं लेकिन और ने कोई भी डेट वगेरा मैंसर नहीं की क्यों नहीं की वह भी मैं आपको बता देता हूं दोस्तों जब भी कोई आर्टी आई मांगता है तो जो बाबू पैठे होते हैं हिट कौर्टर में मेरे ओफिस में भी आर्टी आई यों के जबाब दिये हैं मैंने खुद एपलाई दि एए हैं हमारे हम और बढ़ती वोड का ही ले लेते हैं बढ़ती वोड के बाव अगर दिसंबर दे देते में संग कर देते हैं कि दिसंबर में आप लोगों का एक्जाम होगा तो जो उपर अधिकारी वैठे हैं स्थी एडिसनल स्थी आईजी डिजी रहें तो कहीं न कहीं उनके लिए वोगों मुसीवत बन जाती ठीक है अगर वो रेप्लाई दे देते तो फिर आप लोग सब त्यार थे कि दिसंबर आप लोगों का एक्जाम लोगो और एक्जाम कि नहीं कारणों वन्स अगर डिले हो ज कि कोई भी बाब किसी विवाफिस का हो वो सीधी सीधी सूचना अर्टिया के माध्यम से नहीं देता हमारे ओफिस में सूचनाय मांगी जाती है जो रेटायर लोग है वो सूचनाय मांगते हैं लेकिन हमारे ओफिस से भी उन्हें प्रॉपर मतलब जो मांग रहे हैं वो नही जानकारी है इसके बारे न हमको जानकारी आपके साथ साजा नहीं कर सकते और यह एक नियम भी है सरकारी पर उसको मैंसन कर देते हैं अंधारा वगेरा तो समझ रहे हो आप हर आफिस का अलग-अलग हिसाब होता है उन लोगों के भी कुछ नहीं मजबूरी रही होगी जो उन् जी ने कह दिया है तो फिर अधिकारियों को चाहें दिन रात कॉपी चेक करनी पड़े है खुद वैट कर चेक करनी पड़े लेकिन रेजल्ट इसी महीने आएगा डले नहीं हो सकता जब साथ है और 244 वाली वेकेंसी का रेजल्ट आ जाएगा इस महीने उसके बाद उसके त पता नहीं क्यों बढ़ती वोड हमारी वेकेंसी को भूले वैठा है लेकिन नहीं तो यूपी में चुनाव हैं इस समय चुनाव हो चुके हैं जो होने थे ठीक है और इसके अलावा कोई भी पैंडिंग रखने का आपकी वेकेंसी का कोई भी कारण बढ़ती वोड के पास न समझता हूं आप मेंसे अधिकतर लोग हिम्मत तोड़ चुके हैं और परिशाम में हैं पढ़ रहे हैं लेकिन एक्जाम डेट नहीं आ रही हैं दोस्तों कुछ बड़ा करने जा रहे हो तो इतनी जल्दी हार मत मानों सुरूरात हमेशा सबसे कटिन ही होती है किसी भी काम को क इसमार मत रहे हो बहुग कर देखते हैं तो फिर हमें वही काम बहुत न करने आसानी से तो प्लीज हिंङमत रहो हिंपमत मत ओर ये आपका कटिन समय चल रहा है लेकिन इसको भी घर करो ताकि आप आगे भी प्रिपेर हो समय और चीजों के लिए और आज संडे हैं आज मैं हेड़ कॉर्टर भी बात करूंगा मेरे फ्रेंड हैं वहाँ पर बाबू है वो भी तो अगर मैं कुछ निकाल सबकूं अंदर की वात हैं तो मैं पूरी कोसिस करूंगा अगली वीडियो में आपको बतानेगी मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जाएं दोस्तों